Hello foodies and welcome back to Naina's Mysterious Meals. तो भाई आज का ब्रेकफास्ट तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, टेस्टी एंड ईजी होने वाला है। हेल्दी भी, टेस्टी भी, ईजी भी, तीनों चीज़ें एक साथ, फिर तो ट्राई करना बनता है, क्योंकि आज हम बना रहे हैं Banana Pancakes. इसके लिए सबसे पहले हमें एक बनाना चाहिए होगा, मतलब ये तो ऑब्वियस सी बात है, बनाना तो चाहिए ही होगा बनाना पैनकेक के लिए। अब उसको पीसेस में कट करके और around two to three teaspoon of milk add करके बहुत ही अच्छी सी प्योरे बना लीजिए। उस प्योरे में three fourth cup milk add करना है जो कि रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। अब इसमें हम ऐड करेंगे around three and half tablespoon of granulated sugar. ज़्यादा शुगर ऐड मत करिए क्योंकि बनानाज ऑलरेडी मीठे होते हैं। नेक्स्ट जो कि इंग्रेडिएंट जाएगा वो है ये वनीला एसेंस। तो one four teaspoon of vanilla essence add करना है। अगर इन केस आपके पास वनीला एसेंस अवेलेबल नहीं है अभी, तो आप एक पिंच कार्डमम पाउडर जो कि इलायची पाउडर होता है उसको ऐड कर सकते हैं और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छे से मिक्स कर दीजिए। Now will be adding some dry ingredients. तो सबसे पहले हम इसमें आटा ऐड करेंगे, मतलब रेगुलर गेहूं का आटा जो कि थ्री फोर्थ कप ऐड होगा। इसके बाद इसमें one four teaspoon of baking soda and half teaspoon of baking powder add कर लीजिए और इन सारे इंग्रेडिएंट्स को बहुत अच्छे से मिक्स करना है हमें। आप देख सकते हैं मैं कैसे मिक्स कर रही हूँ। हमें पहले धीरे-धीरे से सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करना शुरू करना है, उसके बाद फिर थोड़ी स्पीड बढ़ानी है। जो हमारा बैटर होगा उसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। आप देखिए कितना स्मूथ सा बैटर बन गया है हमारा। बस अब लास्ट में हमें इसमें around half tablespoon of butter add करना है और सिर्फ एक पिंच सॉल्ट। सॉल्ट से क्या होता है, फ्लेवर बहुत अच्छे से एनहांस होके आता है। इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आप देखिए हमारा बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है Pancakes बनाने के लिए। एक पैन को मीडियम लो फ्लेम पर हीट कर लीजिए और ब्रश की हेल्प से बटर को इवनली स्प्रेड कर लीजिए। हमें ज़्यादा बटर नहीं लगाना है क्योंकि हम ऑलरेडी बैटर में ऐड कर चुके हैं। Now pour the batter in the pan और आप देखिए कितनी ईजीली बिल्कुल राउंड सी शेप आने लगी है हमारे Pancakes की। बिल्कुल ऐसे ही आपको ऐड करना है। It will take hardly two minutes और आपका एक साइड बहुत अच्छे से कुक हो जाएगा। उसके बाद दूसरी साइड कुक करने के लिए उसे फ्लिप कर दीजिए। याद रखिए हमारी हीट मीडियम लो होनी चाहिए। और फाइनली हमारे बिल्कुल फ्लफ़ी से Pancakes बन के रेडी हो गए हैं। अब आप इसमें ऊपर से चॉकलेट सिरप डाल सकते हैं। अगर चॉकलेट सिरप नहीं डालना है तो आप हनी भी डाल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे ऊपर से चॉकलेट सिरप डाल रही हूँ और कुछ चॉको चिप्स भी ऊपर से स्प्रिंकल कर रही हूँ।
तो देखिए सिर्फ पाँच मिनट के अंदर आप कितने ईजीली ये Pancakes बना सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो please like, comment and share my video and also do not forget to subscribe to my channel. Thank you so much.